हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका मेरे कुकिंग ब्लॉग में। फ्रेंड, आज मैं बनाने वाली हूँ बेसन के बहुत ही टेस्टी और कुरकुरे पकौड़े।
तो चलिए शुरू करते हैं बनाने के लिए। तो पकौड़े बनाने के लिए मैंने लिया है बेसन और इसमें डाल देती हूँ धनिया जीरा पाउडर
और लहसुन का पेस्ट
और थोड़ी सी कटी हुई हरी मिर्च और थोड़ी सी कटी हुई हरी धनिया पत्ती
और एक बड़ा साइज़ कटा हुआ प्याज
और स्वाद अनुसार नमक।
और थोड़ा थोड़ा पानी डालकर पकौड़े का बैटर तैयार कर लेते हैं। तो मैं इस तरह से हाथों से पकौड़े का बैटर तैयार कर रही हूँ। तो हमें बहुत ही पतला बैटर नहीं बनाना है, हमें इस तरह से गाढ़ा बैटर बनाना है।
तो पकौड़े बनाने के लिए बैटर रेडी है। तो मैं गैस पे कढ़ाई चढ़ा दी हूँ और उसमें डाल दी हूँ तेल।
और तेल जो है गर्म हो चुका है। तो मैं पकौड़े को फ्राई कर लेती हूँ।
तो मैं इस तरह से पकौड़े बना लेती हूँ।
तो तेल में बैटर को डाल दी हूँ इस तरह से।
तो देख सकते हैं पकौड़े जो है एक साइड फ्राई हो चुका तो इसको हम पलट देते हैं। तो मैं पकौड़े को इस तरह से पलट दी हूँ और इसको मीडियम आंच में ही फ्राई करना है,
तभी जो है हमारे पकौड़ा बहुत ही क्रिस्पी और कुरकुरे बनेंगे।
तो देख सकते हैं हमारे मीडियम आंच में ही पकौड़े अच्छे से फ्राई हो रहा है।
और कुछ देर के बाद पकौड़े जो है फ्राई हो चुका है तो इसको हम निकाल लेते हैं।
तो मैं इस तरह से थोड़ा थोड़ा करके सभी पकौड़े को निकाल लेती हूँ। तो मैं इसी तरह से सभी पकौड़े को निकाल ली हूँ।
और इसी तरह से बचा हुआ बैटर का भी पकौड़े बना लेती हूँ।
तो मैं बैटर को तेल में डाल देती हूँ। besan ke pakode बहुत ही जल्दी और आसानी से बन भी जाता है। बेसन पकने में बहुत ही समय नहीं लेता है। तो देख सकते हैं पकौड़े एक साइड फ्राई हो चुका है तो इसको मैं पलट देती हूँ।
तो मैं सभी पकौड़े को इस तरह से पलट दी हूँ।
और इसको भी मीडियम आंच में फ्राई कर लेती हूँ। अगर आपको कुछ चटपटा झटपट खाने को मन करे तो आप पकौड़े बना सकते हैं।
तो पकौड़े जो है फ्राई हो चुके थे, इसको मैं निकाल लेती हूँ।
तो देख सकते हैं मैं सभी पकौड़े को बना ली हूँ।
और पकौड़े जो है कितना क्रिस्पी और टेस्टी लग रहा है। ये पकौड़े खाने में भी बहुत अच्छा लगता है।
तो देख सकते हैं मेरा पकौड़े और टमाटर की चटनी बन के रेडी है।
आप इसे टमाटो सॉस या टमाटर की चटनी से भी खा सकते हैं।
सभी में बहुत अच्छा लगता है खाने में। तो आप सबको besan ke pakode ki recipe कैसी लगी, पसंद आई तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा।